Hello what's up everybody, my name is Nick and welcome back to my YouTube channel let me flow. जैसे कि आप सभी जानते ही हैं कि pradhan mantri jan dhan yojna के तहत बहुत सारी योजनाओं का लाभ आम जनता तक पहुंचाया जा रहा है। आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप जन धन योजना का खाता खोल सकते हैं, इसमें मिलने वाले लाभ क्या हैं और कैसे आप दस हज़ार रुपये की ओवरड्राफ्ट सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। अगर आपका खाता खुला है तो आपको ये सुविधा मिल सकती है और अगर नहीं खुला है तो चिंता मत कीजिए, हम आपको इसे खोलने का पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे। अब हम बात करते हैं इस योजना की। pradhan mantri Jan Dhan Yojna की शुरुआत प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने की थी और अब तक करीब तिरपन करोड़ लोग इसका हिस्सा बन चुके हैं। इस योजना का मेन उद्देश्य उन लोगों तक बैंकिंग सुविधा पहुंचाना है जिनके पास पहले बैंक खाता नहीं था। अगर आपने अभी तक खाता नहीं खुलवाया है तो जल्द से जल्द खुलवा लीजिए, क्योंकि इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट बेनिफिट मिलते हैं, जैसे कि एक लाख रुपए तक का दुर्घटना बीमा और दस हजार रुपए तक का ओवरड्राफ्ट। अगर आप नहीं जानते कि ओवरड्राफ्ट क्या होता है तो इसका मतलब मैं आपको बताता हूँ। ये एक प्रकार का उधार होता है जो आपको बैंक देता है। शुरुआत में आपको पाँच हजार रुपये तक का ओवरड्राफ्ट मिलता है और जैसे ही आपका खाता छः महीने पुराना हो जाता है आप दस हजार रुपये तक का ओवरड्राफ्ट प्राप्त कर सकते हैं। अब ये जो अमाउंट होता है ये इमरजेंसी वाली सिचुएशन में काम आ सकता है और इसके लिए आपको किसी भी तरीके का ब्याज नहीं देना होता। बस एक आसान सा फॉर्म बनना होता है और बैंक में जमा करना होता है। अब खाते को खोलने की प्रोसेस आपको मैं बता देता हूँ। pradhan mantri Jan Dhan Yojna के तहत खाता खोलने के लिए आपको किसी बैंक में जाना होगा, चाहे वो स्टेट बैंक हो या फिर बैंक ऑफ इंडिया हो। आपको कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी, जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड और अगर आपके पास राशन कार्ड है तो उसकी कॉपी भी जमा कर सकते हो। खाता खोलने का जो फॉर्म होता है वो काफ़ी ज़्यादा आसान होता है। इसमें आपको अपना नाम, पता, आधार नंबर, पिन कोड और कुछ ज़रूरी जानकारी भरनी होती है। अगर आप शादीशुदा हैं तो पति पत्नी का नाम भी देना होता है। इसके बाद आपको बैंक में ये फॉर्म और डॉक्यूमेंट्स जमा करने होंगे और आपका खाता कुछ ही टाइम में खुल जाएगा। अब इस खाते में आपको बहुत सारे फायदे मिलते हैं। पहला तो ये है कि इसमें आपको सबसे ज़्यादा ब्याज मिलता है जो दूसरे खातों से कहीं ज़्यादा होता है। दूसरा, इसमें कोई मिनिमम बैलेंस रखने की ज़रूरत नहीं है, यानी अगर आपका खाता खाली भी है तो भी आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। इसके साथ ही आप इस खाते के माध्यम से सरकारी योजनाओं का सीधा लाभ उठा पाएंगे। आपके खाते में ट्रांसफर कर दिया जाता है। अब ये जो लाभ होता है वो डायरेक्ट आपके खाते में ट्रांसफर कर दिया जाता है। रुपे कार्ड और दूसरे फायदे मैं आपको बता देता हूँ। इस खाते के साथ आपको एक रुपे डेबिट कार्ड भी दिया जाता है, जिससे आप किसी भी एटीएम से पैसे निकाल सकते हैं। इसके साथ ही आप फ़ोन पे, गूगल पे जैसे एप्लीकेशंस का यूज़ कर सकते हैं। ये खाता आपको डिजिटल बैंकिंग की सुविधा भी देता है, जिससे आप अपने पैसे कहीं भी और कभी भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर मेरा खाता अभी तक नहीं खुला है तो क्या करें, तो इसके लिए घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हम आपको बताएंगे कि कैसे आप जन धन योजना के तहत खाता खोल सकते हैं। सबसे पहले आपको बैंक में जाना होगा, फिर वहां पर फॉर्म भरकर जमा कर देना होगा। फॉर्म में आपको अपने पर्सनल डिटेल्स जैसे कि नाम, पता, आधार कार्ड नंबर और मोबाइल नंबर भरना होगा। इसके बाद बैंक में आपके कागजात वेरीफाई करने के बाद आपका खाता खोल दिया जाएगा। एक बार खाता खुल जाने के बाद आप ओवरड्राफ्ट जैसी सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं। खाता खोलने के बाद की प्रोसेस के बारे में अगर मैं बात करूं तो जब आपका खाता खुल जाता है तो इसके छः महीनों के बाद आप ओवरड्राफ्ट के लिए एलिजिबल हो जाते हो। इसके लिए आपको एक फॉर्म भरना होगा जो बैंक से प्राप्त किया जा सकता है। इस फॉर्म को भरकर बैंक में जमा कर दीजिए और फिर आपके खाते में दस हजार रुपये का ओवरड्राफ्ट जमा हो जाएगा। इस पैसे का आप किसी भी जरूरत में यूज कर सकते हैं और आपको इसे एक निश्चित समय के अंदर वापस करना होगा। प्रधानमंत्री जन धन योजना का मेन उद्देश्य देश के हर नागरिक तक बैंकिंग सुविधा पहुंचाना है, ताकि किसी भी योजना का लाभ सीधे उनके खाते में पहुंच सके। इस योजना के तहत बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अब तक इसका लाभ नहीं उठा सके हैं और आप भी इसका हिस्सा बन सकते हो। तो गाइज़, अगर आप भी जन धन योजना का खाता खुलवाना चाहते हैं तो जल्द से जल्द अपने नज़दीकी बैंक में जाएं और इस योजना का लाभ उठाएं। हमें उम्मीद है कि आपको ये जानकारी बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगी होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसी नई अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching this video.